वेलकम फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel target with raj पर। मैं राजेश यादव फ्रॉम वाराणसी उत्तर प्रदेश से आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए अगर टेंस की बात करें तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Present Perfect Tense को लेकर। कल के वीडियो में मैंने आपको Present Continuous Tense से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस और ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस थे, जिसमें आपने बहुत ही प्यारा और अच्छे से शानदार तरीके से आप सभी ने जवाब दिया, जो बहुत अच्छा लगा। और ऐसे ही आज हम एक और वीडियो लेकर आए हैं, एक और बेहतरीन क्लास लेके आए हैं, Present Perfect Tense को लेकर आए हैं। तो आई होप कि आप सभी को आज का भी ये क्लास बिल्कुल मज़ा देने वाला है। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, अंत तक सभी क्वेश्चंस को देखिए। पूरे 22 क्वेश्चंस आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। बात करेंगे 22 क्वेश्चंस को और उससे रिलेटेड दो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, दो दो ऑब्जेक्टिव रहेंगे इसके, और दोनों में क्या सही होगा आपको आंसर बताने हैं। तो क्वेश्चन वीडियो शुरू करने से पहले आपको थोड़ा सा मैं रिवीजन के माध्यम से बता दूं। Present Perfect Tense में अगर हम सिंगुलर की बात कर ले, Present Perfect में अगर हम सिंगुलर की बात करें तो सिंगुलर में हमारा आता है ही, शी, इट या किसी का नेम। अगर हम सिंगुलर की बात करें, ही, शी, इट किसी का नेम आएगा तो इसके साथ हम हेल्पिंग वर्ब हैज लगाने वाले हैं प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। वहीं अगर हम बात करेंगे प्लूरल का, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, सिंगुलर में क्या क्या आता है आपका, ही आएगा, शी आएगा, इट आएगा या किसी का नेम आएगा, तो इसके साथ हम helping verb हैज प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाने वाले हैं। और फिर यहीं अगर हम बात करेंगे प्लूरल का, बात करेंगे प्लूरल का, तो हमारा प्लूरल में क्या क्या, आई, वी, यू और दे। प्लूरल में हमारा इतना सेंटेंस आएगा, शब्द आएगा। और यदि आई, वी, यू, दे आता है तो हमको हेल्पिंग वर्ब हैव लगाने हैं और इसके साथ हमें वर्ब का थर्ड फॉर्म, यानी सिंगुलर के साथ हैज़, प्लूरल के साथ हैव और दोनों में वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज होगा। तो दोस्तों अब आप रेडी हैं? अगर हाँ तो एक बार सभी लोग फटाफट कमेंट करके बता दीजिए रेडी हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि जितने लोग जुड़ रहे हैं वीडियो देखने के लिए, रिक्वेस्ट है भाई मेरे कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और पहली बार हमारे चैनल के साथ विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो आइए पहला क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं। क्वेश्चन पहला आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, कह रहा है कि आई हैव, देखिए आई साथ ऑलरेडी हैव हेल्पिंग वर्ब लगा चुका है इसमें, यानी आपको केवल वर्ब लगाना है। तो I have dash hair all my life, I dash I have dash here all my life. Question number one आपके सामने दिख रहा है क्वेश्चन। आप कोशिश कीजिए कि सब लोग फटाफट आंसर बताइए। I have dash here all my life. Option A कर रहा है लिव्ड, ऑप्शन बी कर रहा है बिन लिविंग। तो इस सेंटेंस में क्या ऑप्शन होना चाहिए, ए कि बी? फटाफट मुझे कमेंट करके आंसर बताना शुरू कीजिए। बस आप लोग ए या बी इस तरह से आंसर बताइए। और हाँ, अगर हो सके तो क्वेश्चन नंबर भी डालते चलिए। जैसे वन का ए सही है तो वन लिखकर ए बताइए, या वन का बी सही है तो वन लिखकर बी। आप ऐसे बताइएगा दोस्तों। आप A B C A B ऐसे बताते हैं तो पता नहीं चलता है किस क्वेश्चन का आप आंसर बता रहे हैं। ठीक है, आई होप कि आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे। तो चलिए, पहले का आंसर क्या होना चाहिए, आई हैव, और मैंने पीछे बताया कि आई वी यू दे ये हमारा प्लूरल होता है, इसके साथ हमेशा हैव लगता है जो ऑलरेडी लगा हुआ है, और इसमें लिव्ड है और एक बीन लिविंग है। तो हैज हैव के साथ हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। तो option number A is the right answer. तो पहले का ए सही होगा। और जितना आप लोग का सही हो रहा है आप लोग एक नोट करते चलिए अपने एक पेज पर, और वीडियो के लास्ट में आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना आंसर सही किया, लास्ट में मुझे ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर टू आप ध्यान से पढ़िए। Open a window someone's dash here. Open a window dash sorry हाँ dash someone's dash in here. Open a window someone's dash in here. अब इसमें बताइए, अब आप कहोगे सर इसमें हैज और हैव तो मिला नहीं। बिल्कुल सही है भाई, हैज हैव मिला नहीं। अगर हम Present Perfect Tense की बात कर लेना जी, तो जाहिर सी बात है हैज हैव और वर्ब का थर्ड फॉर्म, इतना हिंट आपके लिए बहुत है। तो open a window someone's dash in here, बताइए आंसर क्या होना चाहिए। तो इसकी भी अगर हम बात कर ले तो option number A is the right answer हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड करा है he dash there when he was a child. He dash there when he was a child. Option A has lived, option B lived. अब इन दोनों ऑप्शन में क्या होना चाहिए? He dash there when he was a child. Option A करा है has lived, option B lived.
बताइए दोस्तों, Present Perfect Tense अगर मैंने आपको बताए हैं, बताया भी है, और वीडियो शुरू होने से पहले मैंने आपको ये भी बताया था कि सिंगुलर में क्या-क्या हेल्प सब्जेक्ट आता है, उसके साथ क्या लगेगा, तो ज़रूर आप लोग बताइए। यदि आपने क्वेश्चन नंबर थर्ड का ऑप्शन नंबर ए बताया है तो बिल्कुल सही है, he has lived there when he was a child, तो यानी थर्ड का ए हो जाएगा। बात करेंगे four question number, I dash here since last year, I dash her since last year. अब बताइए इसमें क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए करा है हैव नॉट सीन या did not seen. Present perfect की बात कर रहे हैं हम, Past Perfect, Past indefinite, इन सब टेंस की बात नहीं कर रहे हैं, तो बस ध्यान दीजिएगा। I dash her since last night, have not seen होगा कि डिड नॉट सीन होगा। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है और जितने लोग देख रहे हैं वीडियो सबके सभी लोग आंसर देने का प्रयास कीजिए, सभी के सभी लोगों के आंसर आने चाहिए। ठीक है जी, तो बिल्कुल बताइए, I dash her since last night. तो आई होप कि अब आप लोग को आंसर तो दिखते ही समझ में आ गया होगा कि इसमें क्या लगा-, लगाना है। आई प्लूरल है इसलिए have not seen, I have not seen her since last year, मैं इसे पिछले कुछ सालों से नहीं देख रहा, ठीक है, नहीं देख चुका था, नहीं देख चुका हूँ। ऐसे सेंटेंस आपको मिलने वाले हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव का रहा है they dash a few minutes ago, they dash a few minutes ago. Option A left, B have left. They dash a few minutes ago, option A left, option B have left. Question दिख रहा है, उसके साथ साथ ऑप्शन भी है, बस कमेंट में ए और बी करते चलिए। They dash of a few minutes ago, तो आई होप कि आप सभी लोग ऑप्शन नंबर बी के साथ चल रहे हैं। They have left a few minutes ago. ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। सिक्स का रहा है she dash unemployed since she left school, she dash unemployed since, she dash unemployed since she left school.
चलिए दोस्तों, इसका भी ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा, she has not been employed. हो गया। सेवन क्वेश्चन की बात करते हैं। They dash, they dash the contract last week, they dash the contract last week. Option A have finalised या finalised. They dash the contract last week, have finished या फाइनलिज्ड। क्या होना चाहिए? तो Present Perfect की बात करें, आपको अगर याद है तो आप सीधे ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, ऑप्शन नंबर ए लगा देंगे। चलिए एट नंबर हमारा कर रहा है, I have dash half the book and will try to finish it at the weekend. I have dash half the book and will try to finish it at the weekend. Option A been reading, option B read. अब इन दोनों में क्या होना चाहिए बताइए जी सभी लोग। आई हैव के बाद क्या लगना चाहिए? ये रीड होगा या बिन रीडिंग होगा, क्या होना चाहिए जी? तो एट का option number B is the right answer. आइए बढ़ते हैं नाइन की तरफ। थोड़ा सा आप लोग तेज चलिएगा भाई, फटाफट आंसर बताइए। What have you been, I have dash for over an hour. What have you been, I have, has have के साथ हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। क्या होना चाहिए जी इसमें बताइए। What have you been, I have waited. Nine का ऑप्शन नंबर बी वेटेड।
चलिए टेन नंबर का रहा है how long have you, how long have you dash her, how long have you dash her. Option A been knowing, option B known. Question को ध्यान से पढ़िए, उसके ऑप्शन को देखिए, फिर आप टिक लगाइए, फिर आप आंसर कमेंट कीजिए। How long live, how long have you dash her, option A been knowing, B known. तो दस का देखिए इसमें हैव दिया है, सब्जेक्ट है, बस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा दीजिए, नो न्यू नोन हो जाएगा। How long have you known her. Okay जी, इलेवन की तरफ। इलेवन का रहा है have you dash what happened yesterday, कह रहा है कि क्या आपको पता है कल क्या हुआ था। Have you dash what happened yesterday, option A heard, option B been hearing, ऐसे है ऑप्शन, तो फटाफट बताइए। Have you dash what happened yesterday, have you option number A heard. आइए जी ट्वेल्व की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है you smell of alcohol, have you, have you क्या ड्रंक होगा या been drinking. You smell of alcohol, आप में इस अल्कोहल की सुगंध दुर्गंध आ रही है, क्या आपने हैव यू ड्रंक, क्या आपने पी रखी है। तो ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर ए। चलिए थर्टीन की बात करते हैं। थर्टीन हमारा कह रहा है has she dash on holiday at, has she, has have के साथ वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म आएगा, बिन गोइंग होगा नहीं, तो थर्टीन का भी option number A is the right answer. Fourteen number कह रहा है द फिल्म डैश एट, ठीक है जी। 14 number, the film dash yet, option A, option A did not start, B has not started. The film dash yet, the film dash yet, option A did not start, has not started. तो 14 का option number B is the right answer हो जाएगा, हैज not started. Question number 15 की अब हम बात करते हैं। 15 का रहा है she dash ill since Thursday, she dash ill since Thursday. देखिए इसमें सिंस थर्सडे यानी present perfect continuous tense से रिलेटेड आ गया क्वेश्चन, क्योंकि इसमें टाइम दे दिया है और present perfect tense में हैज़ हैव के साथ बीन लगता है, वर्ब में आई एन जी होता है। तो फाइव, आ, 15 का option number A is the right answer हो जाएगा, she has been ill since Thursday. चलिए 16 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 हमारा करा है I dash the project last night, have finished या फिर फिनिश्ड। बताइएगा जी, I dash the project last night, have finished या फिनिश्ड। तो 16 का आई के साथ हैव प्लस वर्ब का third form, option number A is the right answer होगा। बढ़ते हैं 17 की तरफ। 17 हमारा कर रहा है look someone dash their handbag in the room, look someone dash their handbag in the room. Left है होगा या हैज लेफ्ट होगा, छूट गया या छूट चुका, लेफ्ट या फिर हैज लेफ्ट। समवन हैज, यहीं पर आंसर आपको बताने हैं। Look someone has, look someone has left, यानी समवन के बाद सीधे हैज आ रहा है, तो हमारा 17 का option number B is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं 18 की तरफ। 18 का रहा है डैश टू रोम, Dash to Rome. Option A have you ever been या फिर did you ever go. Have you ever been या did you ever go. बताइए इसका आंसर क्या आना चाहिए। Dash to Rome. Option A have you ever been, option B did you ever go. चलिए जी हम बात करेंगे 18 का, तो 18 का राइट आंसर ए हो जाएगा, have you ever been to Rome. 19 number है, I can't get into my house because I dash my keys. I can't get into my house, मैं अपने घर में प्रवेश नहीं कर सकता क्योंकि आई डैश माई कीज। क्या भाई लॉस्ट खोआ दिया या हैव लॉस्ट। 19 का आई डैश माई कीज है, Present Perfect की बात कर रहे हैं तो सिंगुलर के साथ हैज, प्लूरल के साथ हैव, और ये सबके लिए नियम है भाई, ये नहीं कि बस कुछ ही लोग के लिए नियम है जो लगातार जवाब दे-, देते जा रहे हैं। तो आप ये मत समझिए कि ये पहले से पढ़े हैं, ये भी आपके साथ ही स्टडी कर रहे हैं। तो I can't get into my house because I have lost my keys, तो यानी 19 का भी option number A is the right answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 हमारा कह रहा है, nobody dash the phone when it rang. Nobody dash the phone when it rang, answered हो जाएगा या हैज आंसर्ड। बताइए जी, nobody dash the boy go to the park, nobody dash the phone when it rang. Answer A कराए आंसर्ड, बी कराए हैज आंसर्ड। तो इसके साथ भाई हम चलेंगे option number B, has answered the phone when it rang. चलिए 21 क्वेश्चन की बात करते हैं, मज़ेदार क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान, ध्यान से दिमाग लगा के कीजिएगा। I dash up smoking last year, I dash up इसको I dash up smoking last year. Option A gone, option B have given. I dash up smoking last year, option A कराए गेव, बी कराए हैव गिवन। तो आई है तो जाहिर सी बात है हैव गिवन। ठीक है जी, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कर रहा है कि you can't see her because she dash home, है ना, you can't see her because she dash home. अब इसका आंसर क्या आना चाहिए, सब लोग मुझे कमेंट करके बताइए। और आई होप कि आज की वीडियो, आज की ये क्लास आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर भाई अच्छा नहीं लगा हो ना तो मुझे तब भी मुझे कमेंट कीजिए, अगर अच्छा लगा हो तब भी कमेंट कीजिए। और जाते जाते आप सभी लोग मुझे क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए आप सभी लोग, इसका क्या आंसर आता, आता है, क्या आएगा। और जाने से पहले बस अभी तक लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर आप लोग अपने दोस्तों तक जरूर कीजिए। और पहली बार विजिट किए हैं, हमारे साथ जुड़े हैं, अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल प्रेस कर दीजिए, नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, और यदि आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर दिया गया है, वहाँ से हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़िए और टारगेट विथ raj चैनल के परिवार का हिस्सा बनिए। तो रख चलते हैं आज की क्लास को, आज के सेशन को यहीं पर करते हैं एंड। कल बात करेंगे present perfect continuous tense की। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।